हेलो गाइज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल कॉलेज कुल में। तो आज हम करेंगे bennett university का कैंपस टूर। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कर दें। आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे bennett university का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, कैसा वो बना है, कैसी क्लासेज हैं, वहाँ के स्पोर्ट के बारे में, वहाँ के इन्वायरमेंट के बारे में, वहाँ की सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। एंड अगर आप ये चाहते हैं कि bennett university के किसी भी स्टूडेंट से बात करना, वहाँ का कैसा प्लेसमेंट है, कैसा माहौल है, वहाँ पर एडमिशन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, सारी चीज़ों के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो भी आप हमें कॉल कर सकते हो। स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया आप हमें कॉल कर सकते हो, हम आपकी उनसे बात करा देंगे, जिससे आप उनसे रियल फीडबैक ले सकते हो कि क्या माहौल है वहाँ पे, कैसे ही वहाँ पे पढ़ाई होती है, तो जिससे आपको बहुत ही हेल्प हो जाएगी और आप आराम से एडमिशन ले सकते हो कॉलेज में। तो चलिए कैंपस टूर के लिए हम चलते हैं। तो भाई हम अपना कैमरा वैमरा लेकर तैयार हो गए हैं और कार में चलते हैं, bennett university का पूरा रिव्यू करते हैं और सारी चीज़ें आपको बताते हैं। bennett university आपको ग्रेटर नोएडा में मिलेगी, आप जानते ही होंगे, एंड ये 2016 में यूनिवर्सिटी बनी है। तो ये काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है, अभी ग्रेटर नोएडा में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रही है। जितने भी बच्चे इस साल हमारे सब्सक्राइबर थे, जितने भी हमारे फ्रेंड्स बने हैं यूट्यूब के थ्रू, जितने भी एडमिशन लिए हैं इस कॉलेज में, सारे लोग सेटिस्फाई हों, चाहे वो बीटेक हो, चाहे वो एमबीए हो, चाहे वो एमबीबीएस हो, चाहे वो लॉ हो, चाहे वो साइंस हो, मतलब हर तरीके का ये कोर्स कराता है। और यूनिवर्सिटी भी काफ़ी पुरानी है, जो टाइम्स ऑफ इंडिया 1920 में जो न्यूज़पेपर बना था उसी की एक ये फ्रेंचाइजी है। तो ये कोई एक पर्टिकुलर इंसान की या फिर ओनर की नहीं है पूरी यूनिवर्सिटी की, वो अपनी मर्ज़ी से चलाएगा, ये पूरे मतलब सिस्टमेटिक तरीके से चलता है। तो अंदर जब आप जाते हो तो देखते हो कि भाई क्या मतलब कितने ग्रैंड लेवल पे बना हो, चाहे वो क्लासेज हो, चाहे वो लैब हो, चाहे वो क्लासरूम्स हो, <laughs> चाहे वो हॉस्टल हो, चाहे वो मतलब स्विमिंग पूल हो, चाहे वो जिम हो, हर चीज़ जैसा आप मूवियों में देखते हैं। जैसे आप सोचते हो कि हम कॉलेज में जाएंगे तो करण जौहर की जैसे मूवीज़ होती हैं उस टाइप से हम रहेंगे और वैसे गर्लफ्रेंड बनाएंगे और वैसे ही घूमेंगे बाहों में बाहें डाल के और क्या क्या करेंगे, तो वो सब चीज़ें इसमें पॉसिबल हो सकती है। लेकिन इसमें बहुत ज़्यादा मतलब कॉस्टली फ़ीस है, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तभी आप इसमें जाओ, नहीं तो मुझे तो नहीं लगता कि जो नॉर्मल घर से हमारे और आप जैसे लोग इसमें पढ़ सकते हैं। हाँ, थोड़ा सा मतलब अगर पैसा है पिताजी के पास तो ठीक है, फिर पढ़ सकते हैं, लेकिन अगर लोन वगैरह के थ्रू इसमें जाना रहे तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि फ़ीस वगैरह काफ़ी हाई है। तो हम एक बार फ़ीस पे नज़र डाल देते हैं कि फ़ीस कितनी है, इससे हमें आइडिया लग जाएगा कि फ़ीस इसमें कितनी लगती है। और मैं थोड़ा सा मोटा मोटा कोर्सेज़ की फ़ीस बता दूंगा कि मतलब कौन कौन से कोर्सेज़ होते हैं। स्पेशली मुझे जो अप्रोच करते हैं बच्चे, मेरे पास जो कॉल आते हैं, मैं उसकी फ़ीस और कोर्सेज़ के नाम बता देता हूँ। अगर हम बीटेक की बात करें तो बीटेक की जो टोटल मतलब जो फ़ीस होती है हर कॉलेज की 4 लाख इसमें पर ईयर है, मतलब 4,25,000 इसमें पर ईयर लगता है। मतलब देख रहे हो आप, अदर कॉलेजेस में जाओगे तो 1,25,000, 1,20,000, 1,35,000 ऐसी फ़ीस होती है, लेकिन इसमें फर्स्ट ईयर में आपको चार लाख पच्चीस हज़ार फ़ीस पे करनी पड़ेगी। तो आप मल्टीप्लाई कर लो, देख लो कितनी बन रही है, बीस लाख के करीब बन जा रही है। एंड अगर हम बीसीए की बात करें तो बीसीए की जो टोटल फ़ीस होती है आपकी, उसमें सिर्फ इसकी एक साल की फ़ीस लग रही है दो लाख पैंतालीस हज़ार। एंड एमबीए की हम बात करें तो सात लाख के, साढ़े सात लाख के करीब एमबीए की फर्स्ट टोटल इसकी फ़ीस लग रही है। तो एमबीए क्वाइट अदर कॉलेजेस के कंपेरिजन अगर करें तो, कंपेयर हम करें तो ठीक ठाक है, मतलब और कॉलेजेस में सात लाख फ़ीस है, मैं जानता हूँ। एंड अगर हम बीबीए की बात करें तो बीबीए में जो फर्स्ट ईयर की फ़ीस है वो तीन लाख पच्चीस हज़ार है। एंड अगर हम बीए की बात करें तो इसमें फर्स्ट ईयर की फ़ीस पाँच लाख पैंतालीस हज़ार है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है यार। लेकिन उसी हिसाब से ये प्लेसमेंट भी देते हैं, आपको फ़ॉरेन भेजेंगे, आपको आ, उसी हिसाब से बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी जैसे हो गया इन्फोसिस हो गया और अमेज़न हो गया, टीसीएस हो गया या फिर गूगल हो गया। गूगल तक का मतलब इसमें आपको चांस मिलता है मतलब इंटरव्यू में बैठने का, अगर आप उस लेवल के स्टूडेंट हो तो। एंड अगर बी एल एल बी की बात कर लें तो इसमें फर्स्ट ईयर की जो फ़ीस है वो चार लाख पंद्रह हज़ार रुपये है फर्स्ट ईयर की ओनली। एंड पी एच डी की बात कर लें तो नब्बे हज़ार पर ईयर है। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली आप फीस देख ही रहे होगे, लेकिन प्लेसमेंट भी उसी तरीके से मिलता है भाई। तो प्लेसमेंट एंड फीस के बारे में, प्लेसमेंट के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे एंड फीस एंड कोर्सेज़ के बारे में डिस्कस कर दिया हूँ। जो मेरे पास मतलब अक्सर करके बच्चे आते हैं पूछने के लिए, वो बीटेक वाले आते हैं, बीसीए वाले आते हैं एंड एमबीए वाले आते हैं, बीबीए वाले आते हैं एंड एलएलबी वाले आते हैं और बी फार्मा से भी रिलेटेड कुछ कुछ बच्चे आ जाते हैं। तो अब हम देख लेते हैं Management प्लेसमेंट कैसा कराता है। अगर हम हाईएस्ट प्लेसमेंट की बात करें तो मतलब अदर कॉलेजेस में आप बहुत सारी चीज़ें ऐसे मतलब बहुत फ्रॉड वगैरह होता है कि जैसे बच्चा बाहर से सिलेक्शन हो गया तो भी इंक्लूड कर लेते हैं कि नहीं हमारे कॉलेज से सिलेक्शन हुआ है, या फिर ऐसे ही किसी का मतलब कोई जान पहचान का होता है तो उसको इतने लाख का प्लेसमेंट दे के और उसका पोस्टर वगैरह लगा देते हैं। ऐसे कुछ कॉलेजेस में, सारे कॉलेजेस में नहीं, कुछ कॉलेजेस में ऐसी चीज़ें देखने को मिली है। तो इसमें जो बिल्कुल ऑर्गेनिक और रियल आपको प्लेसमेंट देखने को मिलेगा, 57 लाख पर ईयर आपको देखने को मिलेगा। एंड जो एवरेज इसका प्लेसमेंट होता है वो आपको 11 लाख के करीब होता है, मतलब 11 लाख पर ईयर। तो मतलब क्वाइट काफ़ी अच्छा मतलब आपका इसमें प्लेसमेंट देखने को मिल रहा है। एंड जो इसमें मैंने जो स्टूडेंट से बात की थी वो बता रहे थे कि 25% जो टोटल ओवरऑल पूरे यूनिवर्सिटी के बच्चे होते हैं उनमें उनके जो प्लेसमेंट होते हैं वो 15 लाख से ऊपर होते हैं। तो जेन्युइन सी बात है कि अगर आप इतना पे कर रहे हो तो उस हिसाब से प्लेसमेंट काफ़ी ठीक मिल रहा है। तो मेरे तरफ से बिल्कुल हाँ है, आपको इस कॉलेज में जाना चाहिए। एंड एलएलबी की लाइब्रेरी आप देख रहे हो, देखोगे काफ़ी बड़ी होगी, क्योंकि इतनी यूज़ लाइब्रेरी मैंने अभी तक नहीं देखी। चाहे वो कोई किसी भी लाइब्रेरी की बात कर लो, किसी भी क्लास की बात कर लो, चाहे किसी भी चीज़ की बात कर लो, सारी चीज़ें काफ़ी बड़ी और काफ़ी अच्छे तरीके से बनाई गई है। मतलब आपको लगेगा कि आप एक फ़ॉरेन कंट्री में पढ़ाई कर रहे हो, चाहे वो पेड़ों से रिलेटेड हो, क्योंकि पेड़ भी यहाँ पे ऐसे पीपल के और बरगद के नहीं लगा दिए बिल्कुल वो जो कटीले वाले होते हैं उस टाइप के लगाए हैं, आगे आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं बिल्कुल बेसिक बातें कर रहा हूँ, मैं कोई बहुत स्टैंडर्ड वाली बातें मतलब ये नहीं फेक फाक नहीं कर रहा हूँ कि ऐसा है वैसा है ये वो है। जो रियल मैंने जाके वहाँ पे महसूस किया है, वहाँ के लड़कों से बात की है, जो हमारे सब्सक्राइबर वहाँ पे पढ़ाई करते हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ। एंड यूनिवर्सिटी इतनी बड़ी है कि जो मैंने ये वीडियो बनाया सिर्फ 20 मिनट का बनाया, लेकिन जब मैं वहाँ से शूट करके लाया था तो कम से कम एक घंटे का वीडियो पूरा था। तो मतलब वही एक पचपन मिनट से लेके साठ मिनट तक पूरा वीडियो था। तो उसको किसी तरीके से कंप्रेस करते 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 बहुत सारी चीज़ें मैंने इसमें से निकाल दी है। फिर भी और सारी चीज़ें मैंने ऐड ऑन करने की कोशिश की है कि जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको जानना चाहिए सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी है। तो हो सकता है कि इतनी बड़ी वीडियो में मैं मेरे पास इतनी सारी बातें ना हो जो मैं आपसे कर पाऊँ। तो बीच बीच में जो चीज़ें मुझे लगेगी कि हाँ बताने लायक की है वो मैं आपको बता सकता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करूँगा। बाकी आप वीडियो को एंजॉय कीजिए एंड कोई भी कोई भी चीज़ होगी, मतलब चाहे वो रिलेटेड होगी पढ़ाई से, चाहे वो फ़ीस से, चाहे वो स्टूडेंट से, चाहे किसी भी चीज़ से रिलेटेड कुछ भी चीज़ होगी, आप बिना झिझक मुझे फ़ोन कर सकते हैं। मैं आपका भाई हूँ, बड़ा भाई हूँ। तो आप मुझे बस आपका इतना सपोर्ट चाहिए कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा मतलब अपने दोस्तों को शेयर करें, सब्सक्राइब कराएँ, ताकि आपके भाई का भी सपोर्ट आपके आपके साथ बना रहे और आपका भी हमारे साथ सपोर्ट बना रहे, जो भी है। तो सारी चीज़ें, ये लाइब्रेरी काफ़ी यूज है इसमें। मतलब आप देख रहे होगे कि आ, मैंने और भी कॉलेजेस में विज़िट किए हैं, लॉ के कॉलेजेस में, लेकिन इतनी बड़ी लाइब्रेरी, इतनी सारी बुक्स मैंने कहीं नहीं देखे हैं। तो जो भी चीज़ें यहाँ पे दी जा रही हैं काफ़ी अच्छे लेवल की दी जा रही है, तो पैसा भी उसी हिसाब से लिया जा रहा है। तो ये सारे लड़के यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, सारे मतलब अपना डिस्कस कर रहे हैं, सारा अपने हिसाब से उनको जो समझ में आ रहा प्रोजेक्ट है वो, चाहे वो कैश स्टडी हो, सारी चीज़ें वो अपने हिसाब से पढ़ रहे हैं और काफ़ी पीसफुल माहौल था वहाँ पे। आ, ये नहीं कि बहुत ज़्यादा शोर हो रहा हो और डिस्टर्बिंग माहौल है, ऐसा कुछ नहीं था। एंड काफ़ी अच्छा लगा इन्वायरमेंट वाइब्स। सबसे बड़ी चीज़ होती है कि एक वाइब आपको कैसी आ रही है यूनिवर्सिटी में, तो वाइब बहुत अच्छी आ रही थी। मतलब बहुत सारे लोगों का शौक़ भी होता है ना कि वो करण जौहर वाली मूवी जैसे सोचते हैं कि हम जाएंगे और घूमेंगे और मस्ती करेंगे, उस हिसाब से भी इसमें अगर आप आना चाहते हो तो भी आप आ सकते हो, उस हिसाब का भी इसमें कल्चर आपको मिल जाएगा। एंड कोई पाबंदी नहीं है। बहुत सारे ऐसे <laughs> ग्रेटर नोएडा में कॉलेजेस है, जैसे आ, नाम तो लेना सही नहीं होगा, लेकिन फिर भी ऐसे कॉलेजेस हैं बिल्कुल स्कूल की तरीके से ट्रीट करते हैं, जैसे लगता है आप बच्चे हो, बिल्कुल नाखून काट के आना है, बाल छोटे करा के आना है, ड्रेस में टाई भूल गए तो उसके लिए भगा देंगे, या फिर शूज़ में लेस किसी और कलर की है तो उसके लिए भगा देंगे। मतलब दुनिया भर की नौटंकी चलती रहती है। तो लाइब्रेरी इतनी बड़ी थी लॉ की। अब हम चलते हैं नीचे की साइड और सारी चीज़ें एक्सप्लोर करते हैं और आपको दिखाते हैं।
तो ये जो सामने आप क्लास देख रहे हो, इस क्लास में अभी हम चलेंगे। इसमें टीचर क्लास ले रही थी और स्टूडेंट भी हल्के फुल्के थे, तो <laughs> मुझे सही नहीं लगा वीडियो बनाना, फिर भी मैंने हल्का सा वीडियो बना लिया है। और सारी चीज़ें मतलब डिजिटल है, आपको पढ़ाने वाले जो टीचर होते हैं वो भी डिजिटली पढ़ाते हैं, बच्चे जो होते हैं वो भी डिजिटली पढ़ते हैं। मतलब आप अपना लैपटॉप ले जाके क्लास में प्रॉपर क्लास कर सकते हो। और बहुत सारे कॉलेजेस में तो मोबाइल तक अलाउ नहीं करते हैं, यहाँ पे तो मतलब लैपटॉप वगैरह ले जाके अपना नोट्स वगैरह अगर आप आ, नहीं लाना चाहते या फिर कोई चीज़ आप मतलब आ, उसी से लैपटॉप से ही सारी चीज़ें आप इन्फॉर्मेशन गैदर करना चाहते हो और फिर प्रेजेंटेशन देना चाहते हो, तो आप आराम से लैपटॉप ले जाके टीचर के सामने अपने खोल के आराम से काम कर सकते हो। देखो मैं ये सब चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि ये सब चीज़ें तो हमें भी मालूम है, आप क्या बता रहे हो। तो मैं ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप नॉर्मली 99% जो कॉलेजेस हैं वहाँ पे मोबाइल अलाउ नहीं है, लैपटॉप अलाउ नहीं है, या अलाउ है तो आपको लाइब्रेरी में जाके चलाना पड़ेगा, या फिर मतलब बहुत सारी बाउंडेशन होती है। मोबाइल तो भाई क्लास में फ़ोन आएगा तो उठा ही नहीं सकते। तो उस इन्वायरमेंट का मतलब उस कल्चर से रिलेटेड मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे हर चीज़ आपको काफ़ी अच्छी तरीके से ट्रीट किया जाएगा, काफ़ी अच्छी तरीके से आपको सारी चीज़ें बताई जाएंगी, जो चीज़ें अलाउ की जानी चाहिए आजकल के डिजिटल के दौर के हिसाब से वो चीज़ें आपको अलाउ की जाएंगी। और आपको जितनी भी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी सब लेटेस्ट देखने को मिलेगी। मैंने अभी तक एप्पल का मतलब कंप्यूटर सिस्टम कहीं नहीं देखा किसी भी कॉलेज में। आप देख रहे हो कि पूरा का पूरा मतलब लैब ही, हाँ क्या ही मैं बोलूँ, आगे चलते हैं और देखते हैं कि और क्या यूनिक चीज़ें देखने को मिलती है। एंड ये भी एक तरीके से साइबर क्लास टाइप का आप बोल सकते हो। इसमें भी आप अपने सारे वर्क कर सकते हो आके। तो मतलब इसमें इतने कंप्यूटर्स लैब है, इतने लाइब्रेरीज़ हैं कि समझ में नहीं आता किसको कितना एक्सप्लेन करें। तो आप देखते रहिए और बीच-बीच में जो भी चीज़ें मुझे बताने लायक की रहेंगी मैं आपको बताता रहूँगा धीरे-धीरे। तो ये आ, आ, वो एआई से रिलेटेड सारी चीज़ें आप इसमें कर सकते हो, उस पर लिखा हुआ था। एंड ये भी एक इसमें पूरे जितने भी लैपटॉप सॉरी सिस्टम थे सारे इसमें डेल के हैं, हाँ शायद डेल के ही है, हाँ। तो मतलब आ, सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी है और काफ़ी यूनिक है। मैं काफ़ी तारीफ़ कर रहा हूँ, आपको लग रहा होगा, लेकिन सही में जैसा मैं सोचा था वैसी सारी चीज़ें मिली हैं। काश मुझे मौका नहीं मिला इसमें पढ़ने का, लेकिन हो सकता है आपको मौका मिल जाए पढ़ने का इसमें। तो ये पूरी गैलरी है और क्लासेस, सबसे चीज़ देखो क्लास मुझे काफ़ी अच्छी लगी। क्लास की सीट्स जो हैं काफ़ी अच्छी लगी। बहुत सारे कॉलेजेस में आपको आ, मतलब वहाँ पे आ, लकड़ी की होती हैं, तो मतलब 9 से 5 बैठे बैठे दुखने लगता है पिछवाड़ा, <laughs> तो उस हिसाब से यहाँ पे सीट्स काफ़ी अच्छी दी हुई हैं। एंड बातें मेरी काफ़ी <laughs> <laughs> काफ़ी गिरी हुई है, तो उसको आप माइंड मत कीजिएगा। और ये रहा, मतलब ये शायद I think lab है, बायो से रिलेटेड, बायोटेक के जो बच्चे होते होंगे वो इसमें आते होंगे। एंड इसमें भी मतलब आ, ये था कि हाँ कुछ है, वो क्या कहते हैं उसको यार, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, केमिकल्स वगैरह। हाँ <laughs> बहुत सारे कॉलेजेस में तो आ, बस ऐसे शीशे शीशे के डिब्बे ऐसे खाली पड़ी होती हैं, दो चार ऐसे सामान आपको दिखने को मिल जाएंगे, बाकी केमिकल्स के नाम के नाम पे कुछ नहीं होता, वही फॉस्फोरस वगैरह दो चार चीज़ें होती हैं जो सस्ती फिटकरी वगैरह, जो दो चार चीज़ें सस्ती सस्ती मार्केट में मिल जाती होंगी। एंड अब हम नीचे चलते हैं और आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं। बाहर मतलब बाहर तो अमेजिंग, मतलब मज़ा आ जाता है बाहर सारी चीज़ें देख के, इतना मस्त माहौल है ना। अगर आप टिकटॉकर हो <laughs> खैर यूनिवर्सिटी में तो बना नहीं सकते, लेकिन फिर भी आपको फोटोग्राफी का शौक़ है तो काफ़ी अच्छी अच्छी यूनिक यूनिक फ़ोटो आएगी। आप देख रहे हो कि बाहर जिससे लग रहा होगा कि आप बिल्कुल फॉरेन कंट्री में, आप इंडिया में हो ही नहीं, इस लेवल का आपको लग रहा है। तो काफ़ी अच्छा बनाया, इसलिए मैं इतनी तारीफ़ कर रहा हूँ। आप भी जब पूरा वीडियो देख के मैसेज कमेंट करोगे या फिर कॉल करोगे तो बोलोगे हाँ भैया वीडियो आपने अच्छी बनाई है और कॉलेज भी बहुत अच्छा है, इसलिए वीडियो अच्छी बनी है। एंड आप पेड़ देख रहे होगे जो मैं बोल रहा था कि वो पीपल के पेड़ और नारियल के पेड़ नहीं लगा दिए, पेड़ भी लग रहे हैं कि हाँ फॉरेन के हैं, अच्छे हैं काफ़ी। तो 20 मिनट की वीडियो है, प्लीज़ अगर आपके पास टाइम होगा, अपने करियर का आपके सवाल है तो प्लीज़ देखिएगा वीडियो को अच्छी से और लाइक भी कीजिएगा एंड कमेंट भी कीजिएगा एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। कर सकते हो मैं बोलने वाला था, लेकिन कर सकते हो नहीं, ज़रूर कीजिएगा। एंड uh, सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी यार, मैं क्या ही बोलूँ इसके बारे में। अभी तो फिर चलते हैं हम और आपको कैंटीन वगैरह दिखा देते हैं, किचन वगैरह दिखा देते हैं। इसके बाद हम आपको दिखाएंगे जिम दिखाएंगे और स्विमिंग पूल दिखाएंगे। उस एरिया में तो मतलब अभी तो मैंने इसमें गाना कॉपीराइट होने की वजह से मैंने इसमें म्यूट कर दिया। वहाँ पे तो मतलब डिस्को डिस्को चल रहा था एकदम पूरा फुल फ्लेज में गाना चल रहा था यूनिवर्सिटी के अंदर में। हम तो फ़ोन से गाना नहीं सुन सकते, मतलब सॉन्ग्स वगैरह जो भी बॉलीवुड के होते हैं। इसमें तो बच्चे सब वो जो नहीं होते डांसर टाइप के, बाल बाल एकदम पूरा दो चार टाइप के रंग के और बिल्कुल टिप टॉप बने रहते हैं, उस टाइप के भी मतलब स्टूडेंट उस साइड में आपको अभी वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। तो मतलब सबको फ्रीडम है पूरा, आप जो करना चाहते हो, आप डांस करना चाहते हो, आप सिंगिंग करना चाहते हो, आप स्विमिंग पूल कर मतलब नहाना चाहते हो या आप जिम करना चाहते हो, जो करना है आप करो, लेकिन पढ़ाई के साथ। तो मतलब हर चीज़ मतलब इन्वायरमेंट तो दे रहे हैं ना, वैसा वैसा कल्चर तो दे रहे हैं ना। बहुत सारे कॉलेज में तो ऐसा कल्चर ही नहीं मिलता यार, तो बच्चा करेगा ही क्या, बस वही है क्लास जाओ आओ, क्लास जाओ आओ। मतलब एक वो होता है ना कि फील होता है कि भाई ट्वेल्थ तक कॉलेज में पढ़े हैं, उसके बाद भाई कॉलेज में अब जब सॉरी स्कूल में पढ़े हैं तो अब हम कॉलेज में जा रहे हैं, तो एटलीस्ट कॉलेज जैसा कल्चर तो हमें मिले ना सारी चीज़ें।
एंड हॉस्टल यहाँ का काफ़ी कॉस्टली है। अगर हॉस्टल की हम बात करेंगे तो इसमें आपको एक डेढ़ लाख से दो लाख के बीच में हॉस्टल देखने को मिल जाएगा, चाहे वो लड़की का हो चाहे वो लड़का का हो। तो पर ईयर दो लाख या पौने दो लाख फ़ीस पे करना काफ़ी ज़्यादा होता है। मैंने जितने लड़कों से बात की है, फिर हमारे जो सब्सक्राइबर हैं वो सीटर के हिसाब से डिपेंड करता है। तो triple seater, double seater, mostly इसमें डबल सीटर और सिंगल सीटर ही है। तो सिंगल तो इसमें डेढ़ लाख किसी किसी की फ़ीस लग रही है और किसी किसी की एक लाख पचहत्तर हज़ार लग रही है। तो उनसे पूछना पड़ेगा कि वो कौन कौन सा सीटर लिए, मतलब कितने सीट का बेड लिए हॉस्टल में, तो उस हिसाब से फिर मैं आपको बता सकता हूँ। एंड आप देख रहे हो कि सामने ये पूरा क्रिकेट हो रहा था, काफ़ी बड़ा ग्राउंड है। और आपने कैंटीन देखी है एंड किचन देखा कितना ह्यूज किचन है, तो आप उसी से समझ रहे होगे कितने ज़्यादा बच्चे होंगे। एंड ये स्पोर्ट एरिया है, यहाँ पे मतलब ये सामने जो आप लड़के देख रहे हो ये सारे बैठे हुए हैं ना, ये मतलब वही है डिस्को डिस्को करने वाले, डांस करने वाले, और उनके इंग्लिश में गाने चल रहे थे, मैं कॉपीराइट की वजह से म्यूट कर दिया हूँ। एंड ये भी काफ़ी अच्छा एरिया मुझे लगा, काफ़ी मतलब एक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला कि यहाँ पे कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। एक क्लास का एरिया रहता है तो वहाँ पे थोड़ा सा डेकोरम मेंटेन करना पड़ता है कि ऐसा कुछ नहीं करना है, लेकिन यहाँ पे बाहों में बाहें डाल के बैठे रहो, कोई कोई पूछने वाला नहीं है कि क्या कर रहे हो यहाँ पे। <laughs> और जगह की मैं क्या बताऊँ, वहाँ पे तो फ़ोटो वोटो खींच के चलो पिताजी को लाना, तुम कल क्या कर रहे थे, क्लास में पढ़ने आते हो कि कॉलेज में पढ़ने आते हो, कैंप भाई कैंपस में नहीं बैठने देते, सबसे बड़ी बात तो ये होती है। आप यकीन नहीं मानोगे कि जो गार्डन बना होता है, जो भी ग्रीनरी बनी होती है कॉलेज के कॉलेज के कैंपस में बैठने ही नहीं देते वो। मतलब यहाँ पे तो मतलब चपरासी भी ओनर होता है और जो ओनर होता है वो तो ओनर होता ही है कॉलेज का। तो मतलब अगर आप बैठ गए हो तो उठो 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 उठो, जाओ जाओ क्लास में जाओ, अगर क्लास में नहीं जाना तो लाइब्रेरी में जाओ। लेकिन आप मतलब दो चार मिनट के लिए दोस्तों के साथ सोचो कि बैठ के गार्डन में बात कर लें आराम से, कैंपस में कहीं भी कोने में या फिर जहाँ भी आपको पसंद आ रहा है, पूरा कैंपस का एरिया जो भी पोर्शन पसंद आ रहा है वहाँ पे बैठ कर बात कर ले, तो वो आपको बात करने ही नहीं देंगे। तो ये तो हाल है कॉलेज का, तो फिर हमको स्कूल में ही रहना चाहिए था। यहाँ पे हर चीज़ है यार, देख नहीं रहे हो आपको, चाहे वॉलीबॉल हो गया, चाहे फुटबॉल हो गया, चाहे वो क्रिकेट हो गया, चाहे वो क्या ही बोलूँ यार, मुझे तो नाम भी नहीं आ रहा, हर चीज़ आपको मिलेगा इसमें। एंड अब हम सारी चीज़ें आपको दिखा दिए हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब एक बार और बोल देता हूँ, कर दीजिएगा अपने भाई को। एंड अब ऑलमोस्ट सारी चीज़ें मैंने कवर कर ली है, बहुत मैंने कट किया, बहुत कट किया है। तो क्योंकि इतना लंबा वीडियो कोई देखेगा नहीं, और जब कोई वीडियो देखेगा नहीं तो फिर वो यूट्यूब का एल्गोरिदम जो होता है वो उतना हाईलाइट नहीं करता है वीडियो को, तो इसीलिए मैंने थोड़ा शॉर्ट किया। फिर भी कम से कम दस मिनट का वीडियो होना चाहिए, फिर भी मैंने बीस मिनट का बना दिया कि अगर मैंने सारी चीज़ें काट दी ना तो फिर वो रिलेवेंट नहीं रह जाएगा कि क्या कहाँ से जा रहा हूँ कहाँ आ रहा हूँ, मतलब कनेक्ट नहीं कर पाओगे आप लोग। इसीलिए मैंने इसमें सारी चीज़ें आपको दिखाने की कोशिश की है, भले ही वीडियो थोड़ा बड़ा हो जाए, लेकिन आप लोग ना लाइक कर दोगे तो लाइक करने से यूट्यूब के एल्गोरिदम को पता लगता है कि हाँ ये वीडियो अच्छा है, तो फिर वो आगे ज़्यादा लोगों को आ, मतलब सजेस्ट करता है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एंड आप देख ही रहे होगे यहाँ पे पूरा जिम है, नीचे आपका स्विमिंग पूल है और पूरा स्पोर्ट एरिया, यहाँ पे आप डांस कर सकते हो, यहाँ पे आप सिंगिंग कर सकते हो, आ, मतलब जैसा जो भी आपकी हॉबी है पूरा उसको पैशन के साथ फॉलो कर सकते हो। तो अभी हम नीचे चलते हैं और देखते हैं कि और क्या चीज़ें देखने को मिलती है, नहीं तो फिर हम अपने घर को चलते हैं। तो ये रहा, मतलब यहाँ पे ये जो लड़का है साउंड में साउंड बॉक्स भी लिया था और हेडफोन लगा के भी सुन रहा था, मस्त वाइब आ रही थी यहाँ पे। और शाम मतलब शाम ढल रहा था और सूरज बिल्कुल पेड़ों के पीछे से लाल लाल दिख रहा था, मतलब आ, मैं बता नहीं सकता आपको कितना अच्छा मंजर था वहाँ पे। अभी वीडियो में आ, मैं थोड़ा थोड़ा आवाज़ आपको इसमें दे दूँगा तो इससे आपको वहाँ के वाइब के से थोड़ा सा रिलेट आप कर पाओगे, लेकिन बहुत ज़्यादा इधर उधर से आवाज़ आती है तो इसलिए मैंने म्यूट कर दिया है। फिर भी थोड़ा थोड़ा मैं हर जगह आपको दिखा दूँगा, आ, तो इससे आप रिलेट कर पाओगे कितना अच्छा वहाँ पे मतलब माहौल आपको देखने को मिलेगा। और शाम में तो मतलब काफ़ी अच्छा लग रहा था, सारे लोग बाहर निकले हुए थे अपने फ्रेंड के साथ, गर्लफ्रेंड के साथ, अपना घूम रहे थे, खा रहे थे, पी रहे थे, मस्ती कर रहे थे। जिसको घर जाना था वो घर जा रहे थे, तो हमने भी सोचा कि चलो भैया घर जी चलते हैं, अब सारी वीडियो तो दिखा दी। मतलब मैं सुबह नौ बजे गया था और शाम में छः बजे के करीब निकला था, तो मतलब हालत ख़राब हो गई थी। तो प्लीज़ मेहनत को प्लीज़ अप्रिशिएट कीजिएगा। कोई भी चीज़ अगर आपको पूछना है तो आप पूछ सकते हो, अपना बड़ा भाई छोटा भाई जो भी आपको मतलब जो भी आप <laughs> समझते हो। बहुत लोगों को वो लगेगा कि भाई छोटा भाई क्यों बोल रहा है, तो जो भी जैसा भी हो आपको <laughs> लगे तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे कॉल कर लीजिएगा। जो चीज़ें पूछना हो आप पूछ लीजिएगा और किसी स्टूडेंट से बात करनी तो भी कीजिएगा। तो एक बार मैं आपको सामने से अभी आके ये बातें आपको बोल देता हूँ ताकि आप बुरा ना मनाओ कि पर्दे के पीछे से ही क्यों रिक्वेस्ट कर रहे हो, आगे से रिक्वेस्ट करो।
उम्मीद है कि आपको Bennett University का कैंपस टूर काफ़ी अच्छा लगा होगा, सारी चीज़ें आपको पसंद आई होगी। अगर कोई भी चीज़ ना पसंद आई हो तो प्लीज़ आप हमें कॉल कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। एंड अगर आप इस यूनिवर्सिटी के किसी स्टूडेंट से बात करना चाहते हो, उससे रियल फीडबैक लेना चाहते हो तो भी आप हमें कॉल कर सकते हो। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।